Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम पैंट की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे और उसमें हम पॉकेट भी लगाएँगे। तो इसके लिए मैंने सवा दो मीटर फैब्रिक लिया है और ये इस कपड़े की लंबाई है। ये पूरा सवा दो मीटर कपड़ा है और इस कपड़े को हमने चौड़ाई में डबल फोल्ड करके रखा है। ये इसके विड्थ है। तो यहाँ पर ओपन साइड है, यहीं से हम मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर से बेल्ट के लिए दो इंच पे निशान लगा लेंगे और अभी इस निशान को हम सीधा करेंगे। उसके बाद यहाँ से हमें लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो यहाँ से बेल्ट को छोड़ के हम लेंथ के लिए निशान लगाएँगे। तो लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी सिक्स इंच। उसमें हम दो इंच का मार्जिन ऐड कर लेंगे नीचे से फोल्ड करने के लिए। अभी इन दोनों निशानों को भी हम सीधा कर लेंगे। अभी यहाँ पर हमें कमर के लिए निशान लगाना है तो कमर के लिए हमें हिप का मेज़रमेंट लेना है। तो जितना भी आपका हिप का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस वन इंच की लूजिंग ले लेनी है। तो मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus one inch की लूजिंग ले लेंगे तो वो आ जाता है टेन इंच। तो यहाँ पर हम टेन इंच पे निशान लगा लेंगे कमर के लिए। उसके बाद यहीं से हम आसन के लिए निशान लगाएँगे। तो आसन के लिए आपको हिप का fourth part plus two inch margin लेना है। तो जैसे कि मेरा हिप साइज़ है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch plus two inch margin लेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ से हम इलेवन इंच पर निशान लगा लेंगे और अब यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन से इसे जोड़ देंगे। तो ये निशान हमें बेल्ट को छोड़ के लगाना है इलेवन इंच पे। अभी यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे। तो ये स्मॉल साइज़ का है, इसके लिए हम दो इंच पे मार्क करेंगे। अगर आप थर्टी एट फोर्टी इंच का बना रहे हैं तो आपको यहाँ पे ढाई इंच पे मार्क करना है। तो दो इंच पे मार्क करके हम यहाँ से गोलाई का शेप दे देंगे। अभी हमें बॉटम के लिए निशान लगाना है, तो बॉटम के लिए हमें इसका सेंटर निकालना है। तो यहाँ पर हम इंची टेप को रखेंगे और यहाँ पर इसके सेंटर पे एक निशान लगा लेंगे। तो इसका सेंटर आ रहा है सवा छः इंच पे। तो यहाँ पर हम सवा छः इंच पे निशान लगा लेंगे और नीचे की तरफ भी हम सवा छः इंच पे निशान लगा लेंगे।
और इन दोनों निशानों को हम स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे। तो इस तरह से हमें इसका सेंटर निकालना है बॉटम की मार्किंग करने के लिए। अभी यहाँ पर हम बॉटम लेंगे तो जितना भी बॉटम है उसका हाफ इस तरफ लेना है और हाफ इस तरफ लेना है। तो बॉटम है मेरा सिक्स इंच, तो यहाँ पर हम थ्री इंच इस तरफ ले लेंगे और थ्री इंच इस तरफ ले लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा सिक्स इंच यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। उसके बाद हमें इस निशान को यहाँ पर जोड़ना है और इस निशान को यहाँ पर जोड़ देना है। तो इसके लिए ये हमने स्केल ली है। अगर आपके पास स्केल नहीं है तो आप इस तरह से फ्री हैंड से शेप दे सकते हैं। तो इस तरह से हम दोनों पॉइंट्स को ऊपर की तरफ जोड़ेंगे और बॉटम में हल्का सा तिरछा लेके इसे जोड़ देंगे। तो ये हमने मार्जिन लिया था एक्स्ट्रा, उसे हमें तिरछा ले लेना है और ऊपर की तरफ भी स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। तो फ्रंट पार्ट की मार्किंग हो गई है। अभी हमें सेम मार्किंग के ऊपर इसे कट कर लेना है। तो हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग कर ली है। तो ये हमारे फ्रंट के दो पार्ट आ गए हैं। अभी हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें फिर से टू फोल्ड में रखना है। तो देखिए हमने कपड़े को टू फोल्ड करके रखा है। ओपन वाली साइड हमने अपनी तरफ कर ली है। अभी इसके ऊपर हमें फ्रंट के पार्ट को रखना है और यहाँ पर हमें दो इंच ऊपर छोड़ना है, उसके बाद ही फ्रंट पार्ट को रखना है, क्योंकि हमारा बैक का पार्ट दो इंच बड़ा रहेगा फ्रंट पार्ट से। तो इसके लिए दो इंच का मार्जिन छोड़ के रखेंगे। उसके बाद यहाँ की जो हमारी साइड है इसमें हमें कोई चेंज नहीं करना है, इसे हम एज इट इज़ मार्क कर लेंगे। और ये जो हमारी आसन वाली साइड है यहाँ से हमें दो इंच बढ़ा लेना है। तो हमें सिर्फ आसन वाली साइड में ही चेंज करना है और पूरे में हमें दो इंच बढ़ाते हुए जाना है फ्रंट पार्ट से। ऊपर की तरफ भी बढ़ा लेंगे दो इंच जो एक्स्ट्रा लिया है, और नीचे की साइड्स में भी हम दो इंच बढ़ाते हुए जाएंगे।
और इन सारे निशानों को अभी हम जोड़ देंगे। और ये वाली जो साइड है इसमें हमें कोई चेंज नहीं करना है, इसे हम एज it is mark कर लेंगे। बॉटम को भी जैसा है वैसा ही हम मार्क कर लेंगे स्ट्रेट। तो यहाँ पर देखिए दो इंच हमने ऊपर की तरफ बढ़ाया था फ्रंट पार्ट से, तो इसे हम तिरछा यहाँ पर जोड़ लेंगे। तो ध्यान देना है कि हमें आसन वाली साइड ही बढ़ानी है ऊपर की तरफ, दूसरी साइड हमें नहीं बढ़ानी है। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। तो बैक पार्ट में हमने दो इंच ऊपर बढ़ाया है और साइड में भी दो इंच बढ़ा दिया है पूरा नीचे तक। तो इससे आपका जो प्लाजो पैंट रहेगा वो उठने बैठने में खींचेगा नहीं और पहनने में भी कंफर्टेबल रहेगा। तो अभी हम फ्रंट पार्ट को साइड में रखेंगे और इसी मार्किंग के ऊपर इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने बैक पार्ट की कटिंग कर ली है। तो ये हमारे बैक के दो पार्ट्स हैं और ये फ्रंट के दो पार्ट्स हैं। तो अभी हम स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और आसन में सिलाई लगानी है। इसी तरह से बैक पार्ट की भी दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और आसन में सिलाई लगानी है। तो हमने यहाँ पर आसन में सिलाई लगा दी है। अभी बैक पार्ट को हम साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट में हमें पॉकेट लगाना है। तो फ्रंट पार्ट को हम ओपन करके रखेंगे और फ्रंट पार्ट को हमें सीधी साइड में ही रखना है। ये देखिए ये सीधी साइड है। तो यहाँ पर मैं राइट साइड में पॉकेट लगाऊंगी। तो यहाँ से हमने दो इंच ऊपर से बेल्ट के लिए छोड़ा था, तो इसे हम यहाँ पर लाइन ड्रॉ करके स्ट्रेट कर लेंगे क्योंकि मार्किंग हमें इस लाइन के नीचे करनी है। और यहाँ से हम तीन इंच पे निशान लगा लेंगे। सभी साइज़ के लिए यहाँ पर तीन इंच पे ही निशान लगाना है। उसके बाद यहाँ से हम छः इंच पे निशान लगा लेंगे, सिक्स इंच पे। तो ये भी सभी साइज़ के लिए सेम ही लेना है। उसके बाद यहाँ से अंदर की तरफ हम हाफ इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से भी अंदर की तरफ हाफ इंच पे निशान लगाएंगे और इन दोनों पॉइंट्स को हम स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे।
तो अगर आपको दूसरे साइड में भी पॉकेट बनाना है तो सेम इसी तरह से मार्किंग दूसरे साइड में भी कर लेनी है। तो इस तरह से हमने पैंट के ऊपर मार्किंग कर ली है। अभी हम पॉकेट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया है और इसकी जो लेंथ है वो 11 इंच की है और इसकी जो विड्थ है वो 14 इंच की है। अभी हम इसे विड्थ में फ़ोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर जो ओपन साइड है, यहाँ से हम डेढ़ इंच पे मार्क करेंगे 1.5 इंच पे। तो सभी साइज़ के लिए डेढ़ इंच पे ही मार्क करना है। उसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ हम सिक्स इंच पे मार्क करेंगे, क्योंकि हमने पैंट में भी सिक्स इंच पे मार्क किया था। और यहाँ पर भी हम हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क करेंगे, ऊपर भी हाफ इंच अंदर की तरफ मार्क करेंगे और स्ट्रेट लाइन से इसे जोड़ देंगे। और यहाँ से हम हल्का सा कर्व शेप दे देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ध्यान देना है जो मार्किंग की है उसके ऊपर कट नहीं करना है। अभी हम पॉकेट को अटैच करेंगे। तो पॉकेट को अभी हम ओपन करके रखेंगे। तो इस तरह से इसे ओपन कर लेना है और जो मार्किंग की है तो सेम मार्किंग के ऊपर हमें इसे रखना है इस तरह से। और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है जो निशान बनाया है उसी के ऊपर। तो यहाँ पर दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है, पॉकेट की और पैंट की। उसके बाद हमें स्टिच करना है। तो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। उसके बाद हमें साइड से हाफ हाफ इंच का कट लगाना है। तो जो सिलाई है वो उस पर कट नहीं करना है, उसके बाजू में हमें हाफ हाफ इंच का कट लगाना है इस तरह से। ये देखिए। और अभी पॉकेट को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम कर्व शेप है वहाँ तक स्टिच कर लेंगे हाफ इंच के डिस्टेंस से यहाँ तक। तो हमें सिर्फ पॉकेट को ही सिलना है, नीचे के कपड़े को हमें नहीं सिलना है। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। उसके बाद हम पॉकेट को सीधी साइड में टर्न करेंगे।
इस तरह से टर्न कर लेना है। और अभी पॉकेट को हम रॉन्ग साइड में टर्न कर लेंगे। तो ये हमारा इजीली रॉन्ग साइड में टर्न हो जाता है क्योंकि हमने दोनों साइड में कट लगाया है हाफ हाफ इंच का। ये देखिए, अभी जो हमारा पॉकेट है यहाँ पर हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर टॉप स्टिच लगाना है, तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है। अभी यहाँ पर जो ओपन है इसे हम स्टिच कर लेंगे दोनों साइड में। तो देखिए यहाँ पे इतना ओपन है हमारा, तो इसे हम यहाँ पे और यहाँ पर स्टिच कर देंगे तो ये बंद हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है, तो ये हमारा पॉकेट बन के रेडी हो गया है। और बैक साइड में जो ऊपर की तरफ ओपन पार्ट है, तो जब हम बेल्ट को इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये हमारा पार्ट बंद हो जाएगा। अभी हम बैक का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रख लेनी है। तो सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रख ली है। उसके बाद हम सेंटर में सिलाई लगा देंगे। दोनों साइड के सेंटर को मिला के सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सेंटर में सिलाई लगा दी है। उसके बाद हमें बॉटम को फोल्ड करना है। तो बॉटम में हमने दो इंच का मार्जिन लिया था, तो उसे ही हमें डबल फोल्ड कर देना है इस तरह से। तो हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है दोनों साइड के। अभी हम साइड में सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारा बैक का पार्ट बड़ा है फ्रंट पार्ट से, तो भी उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा हमें। तो हमें सिर्फ दोनों की किनारियों को अच्छे से मिलाना है। इस तरह से किनारियों को अच्छे से मिला लेना है और सिलाई लगा देनी है हाफ इंच के डिस्टेंस से। अब यहाँ पर हमारा पॉकेट है, तो ध्यान देना है कि सिलाई हमें पॉकेट में नहीं लगानी है, सिर्फ कपड़े पे हम सिलाई लगाएंगे। और इसी तरह से दूसरे साइड के भी दोनों किनारियों को अच्छे से मिला लेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो हमने दोनों साइड्स में भी सिलाई लगा दी है। अभी हम बेल्ट बनाएंगे।
तो बेल्ट के लिए हमने दो इंच ऊपर से छोड़ा था तो सबसे पहले हम दो इंच का फोल्ड कर लेंगे। तो सभी तरफ़ से हमें दो इंच के कपड़े को फोल्ड कर देना है। और उसके बाद हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे तो सिलाई करने में झोल नहीं आएगा। तो हमने प्रेस कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर हम हाफ़ इंच का फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम पूरे में पिंस लगा लेंगे। और बैक साइड में भी हमें पिंस लगा लेने हैं। तो बैक साइड हमारा बड़ा है तो हमें यहाँ पर छोटी छोटी प्लेट्स डाल लेनी है। तो यहाँ पर झोल नहीं आएगा और हमें सिलाई लगा देनी है पूरे में। तो हमने इसमें सिलाई लगा दी है और यहाँ पर हमने थोड़ा सा ओपन रखा है। इसके अंदर से हम इलास्टिक डालेंगे। तो ये हमने इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो 27 इंच की है। तो जितनी भी आपकी वेस्ट साइज़ है उससे आपको तीन इंच माइनस करके लेना है। अभी एक पिन लेंगे और पिन की हेल्प से हम इलास्टिक को इसके अंदर डालेंगे। तो इलास्टिक को एक तरफ़ से डाल के दूसरी तरफ़ से हमें बाहर निकालना है। तो इस तरह से हमने इलास्टिक निकाल लिया है। अभी हम इसे ओवरलैप करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने इसे ओवरलैप कर लिया है। अभी इलास्टिक को हम अंदर करेंगे। और ये जो हमने ओपन छोड़ा था, उसे स्टिच कर लेंगे। और उसके बाद पूरे राउंड में हम सिलाई लगा देंगे तो इलास्टिक हमारा फिक्स हो जाएगा। तो ये हमारा इलास्टिक लग गया है और ये पॉकेट हमने बनाया है इसमें। और बॉटम में हमने ये बटन स्टिच किए हैं तो इस तरह से ये हमारा प्लाजो पैंट रेडी हो गया है।